आज 25 जून है और सविधान की दुहाई देने वाले लोगों ने आज से 20 वर्ष पहले अपातकार लगा कर सविधान के धच्या उड़ाई थी आज वो लोग सविधान की प्रतिया लेकर पार्लेमेंट में सोतमतिता के बाद पहली बार सारे देश को जेल बनाने वाले लोग आज सविधान की प्रतिया लेकर चल रहा है आज की केबिनेट की बैठक के पहले मानि मुख्यमंत्री जी ने इसी बात का इस्मरण कराते हुए ये सब लोग जो सविधान का राजनिती को प्योग कर रहे हैं उनके निंदा की है और जिन लोगों ने आपातकाल लगाया था उस आपातकाल के कारण कई लोग एक तरीके से बर्बाद हो गए जिनको कि में भी प्त्यक्षूर्ण से जानता हूँ मवंजी भी ्त्यक्षूर्ण से जानते हैं udah की उनके पर्रिवार के लोग जेल में चले गए बिजनेस आपना कान्धा नहीं दे पाया हूं। आपात काल लगाने वारों की निंदा की है। दूसरा चुर्ट लोकसबाद देक्षिक के लिए ऐ अम बिर्ला जी को एक बार फिर से पार्टी ने फार्म भरवाया है। मंत्री मंदल ने उन्हें बढ़ाई दी है और शुप कामना दी है जेल सुधार ग्रह है उसमें और कैसे सुधाय बढ़ाई जाए और वहां रहने वाले बंदियों को रोजगार से जोड़ा जाए इसकिल डेवलप्मेंट किया जाए इस दिशा में सरकार अतिशिग्र विधान सवा में एक बिल लाएगी है एक बहुत ही महत्तुपुर्ण निना हुआ है जिसमें हमारे एगरिकल्चर से पास आउट नोजवानों को रोजगार भी मिलेगा जो प्रधान मंतर जी का सपना है स्वाइल टेस्ट के लिए भारत सरकार ने सभी ब्लॉक्स में भहण्यू बना दी पर अब विवस्थिक स्वाइल टेस्ट हो इसके लिए आज के मंतर मुद्व्मेंट निना लिया गया है कि हम कुछ क्रशी से संब्धित सहकारी संस्ता हैं वह एग्रिकल्चर पास आउट नोजवान अब वहां पर स्वाइल टेस्ट कर सकेंगे सरकार उनके खर्चे जिससे आत्मिद्वर बन सके लगभग 45-45 टेस्ट हर ब्लाग में कराएगे उसका पैमेंट करेंगे और बाकी वह अपनी छमता से किसानों को समझा करें जितना ज्यादा सवाईल टेस्ट करा सकेंगे उससे उनको आर्थिक लिए खर्री मिलेगा और किसानों को अपनी स्वाहिल की कि टेस्ट रिपोर्ट में सही मिलेगी यह बहुत ही अच्छा निर्णह हुआ है कि सानों के हित में पूरे ब्लॉक में सारी 313 ब्लॉक में यह प्रहुक्षालाइं काम करेगे अभी तक व्रक्षा रूपन के लिए CSR के माध्यम से 10 हेक्टर जमीन पर ही CSR के माध्यम से पेड लगाया जा सकते थे इसे कई छोटे दान दाता उसे चूक जाते थे अब 10 हेक्टर की जो सिमा थे उसको समाप कर दिया है और को एगर एक हेक्टर दो हेक्टर में भी प्लांटिशन करना चाहे जो CSR के माध्यम से तो वो कर सकेगा आज मंत्री मंदर नहीं नहीं दिया है एक और महत्व पुड़े है कि मद्रदेश फिढ 네 गाया से लोके संधिकुल ऐकी प्रदेश दो मद्रदेश सरकार उन्हें इस काल्स्वी प्रदान करती हूं पर कई बार चाहयन मैं मद्रदेश के तक पीद्धियारती कि मंद्य प्रदैश के बाहर सेनी कुई में प्रवेश पाते हैं, तो उन्हें इस सिविदा का राप नहीं मिलता था.. आज मंद्य मंदल नहीं नहीं लिया है कि ऐसे मंद्य प्रदेश के चैनित लिस्ट शेली कस्कून के इध्याती sì मत्यप्रदेश के बाहर पढ़ रहे हैं, उन्हें भी मत्यप्रदेश के सरकार स्कालर्शिप प्रदान करेंगे हैं, एक भारती खेल प्राधिकरम भोपाल के 100 एकर जमिन पहले से ही थी, उनको एक एकर जमिन के और आउशिक्ता थी, वो ब्याद आज वापस माम मार्प शुन् के जित्ती परियोंजनाएं मध्य प्रदेश के बनती थी उसकी इसास साहज़ां के काम나ATE उनके साहब काम म tv रहतती हैं, आज महत्य Hind possess दूर्प शक्रन बहुत दो की मतार्यों नर्माण से शुनкий सबक्रदान करें, ऽनको नकितन वी भीहती है, विप्रदान के जित्ती बहु आज एक पर्मानी मुक्तमुंती जी ने महत्रपुन ने लिया है कि हमारे मत्रपदेश के कई लोग पेरा मिलेटरी के लोग मिलेटरी में पोलिस में काम करते-करते शहिद हो जाते हैं साधरन तह पर्मपरा ये रही है कि जो भी सरकार की ओर से आर्थिक सहायता मिलती है वह उस म्रतक की पत्नी को मिलती थै पर आज मानी मुक्तमुंतु जी ने जिन ने लिया मंसर मुंदल के सामने कि क्यों न हम उनके मावाप को भी पचास पतिशद्ध हैं साधरन तह वेवारिक रूप से ये होता है कि जो सेना में काप करने वाले तर्विस करने वाले नोजवान तापी यंग स्थिती में ही उनकी टेर्स हो जाती है माबाप का भी एकी रड़ता होता है चितनी राशी आती है उसकी पतनी को मिलती है तो ये वेवारिक रूप से उनके देखा है अगे थी फैसले के और से लिगी जारे माबाप का वेटा भी गया और कुश में ने बिला तो पचास प्रतिश्यत रासी मद्यप्यदेश सरकार क उनकी पेरेंट्स को पिले। एक बहुत छोटा सा भारती चुनाव आयोग ने जब चुनाव के पहले चुनाव कचार्स मार्थ हो जातार तालीच घंडे पर तो साधरन तया राजितिक दिलो को विग्यापन देली की प्रिंट मीडिया में विप्यापन देने की छूट थी पर राज निर्वाचन आयोग ने इस पर प्रतिमन लगाया था था कि नगर पालिकार, नगर निगम, लोकल बाडिस के चुनाव हो जैसे ही चुनाव पर चार्स थम जाता था सो प्रिंट मीडिया को उध्यापन नहीं मि प्रिंट मेडिया को लोकल बाडिस के चुनाव में विध्यापन बेली की छूट प्रजाइन करे था पहले चुनाव डारेक्ट होते थे नगर पालिकार, नगर पंचायत के विश्री बारिक में ने लिया गया था कि पार्षद के चुनाव तो डारेक्ट हो तो नगर पालिका और नगर पंचायत के अध्यक्ष के इंडारेक्ट हो इसलिए गजट नोडिफिकेशन पहले अध्यक्ष का भी होता था क्योंकि अध्यक्ष पहले जंता द्वारा निर्वाचित होता था अब क्योंकि अध्यक्ष पार्षद होता, तो पार्षद का गजट notification हो जाता कि अध्यक्ष की करने की आशकता नहीं हो तो किसी एक case में petition लगाया गया था, जो खखाई कोट ने का इक वहां, सर्कार ने आज इसपश्ट कर दिया है कि सिर्फ पार्षत का ही notification होगा, क्योंकि पार्षत के रूप में अध्यक्ष का कैज़फ notification हो जाता ह। इसलिए अध्यक्ष का कैज़फ notification नहीं हो जाता है। आज एक और महत्तुपुर निर्णले आज मंत्री मंदल के सामने एक सुझाव दिया कि जो मंत्री मंदल के सदस्यों को वेतन भत्ता मिलता है उस पे लगने वाला इंकम टेक्स राज्य सरकार भरती की मानि मुख्य मंत्री जैने प्रस्ताव रखा सभी मंत्रियों के समक्ष कि यह अधिनियम के माध्यम से मंत्रियों के भत्ते पर लगने वाला इंकम टेक्स राज्य सरकार भरे है टेंक यू सब को जड़ा पिछ शे झाल कर यू कि वे रुभ पिड़न लुभ किनी पिच्चल